Hey everyone welcome back to VJ Auto Vlogs and आज हम बात करने वाले हैं ऑल न्यू Hyundai Alcazar के बारे में, जो कि ऑफिशियली लॉन्च कर दी गई है अभी इंडिया में एटीन ऑफ जून को। और यहाँ पे टोटल तीन वेरिएंट आपको देखने को मिलेंगे प्रेस्टीज प्लेटिनम एंड सिग्नेचर जो कि पेट्रोल एंड डीजल दोनों में अवेलेबल है। और यहाँ पे सेवन सीटर और सिक्स सीटर का भी आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि मैनुअल ट्रांसमिशन एंड ऑटोमेटिक के साथ दोनों ही मिलती है। अब प्राइस की अगर बात करी जाए तो यहाँ पे जो प्रेस्टीज वेरिएंट है, यहाँ पे सोलह लाख तीस हज़ार तीन सौ से शुरू होकर के और जो top of the line variant है सिग्नेचर वो जाता है उन्नीस लाख निन्यानवे हज़ार नौ सौ तक। एंड अब बात करें इसके फ्रंट की तो ये गाड़ी आपको फ़र्स्ट लुक में क्रेटा की याद जरूर दिलाने वाली है, क्योंकि मोस्ट ऑफ the element जो इसके फ्रंट के हैं वो क्रेटा से ही कैरी फॉरवर्ड किए गए हैं। अब यहाँ पे जो छोटा सा चेंजेस आया वो फ्रंट ग्रिल में है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो रेक्टेंगुलर क्यूब्स दिए गए हैं इसमें क्रोम फिनिश के साथ और Hyundai के जो लोगो है उसके नीचे यहाँ पे फ्रंट पार्किंग कैमरा जरूर मिल जाता है। अगर हम उसके जस्ट नीचे आते हैं तो एडम के ऑप्शन और स्किड प्लेट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। और एक चीज़ और यहाँ पे आपको मेंशन करना चाहूँगा कि फ्रंट में ही आपको चार पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं, उसकी प्लेसिंग एक यहाँ पे है और एक इस ब्लैक पोर्शन पे है, दूसरी भी यहाँ पे आपको राइट में मिल जाएगी और एक इधर। और हेडलैम्प यहाँ पे आपको थ्री एलईडी यूनिट सेटअप देखने को मिलेगा, ऊपर की तरफ डीआरएल्स एंड नीचे की तरफ fog lamp with side indicator merge मिलेंगे सराउंडिंग के साथ क्रोम की। और साइड में चलते हैं तो यहाँ पे आपको ब्लैक क्लाइडिंग देखने को मिल जाएगी गाड़ी के चारों ही तरफ। एंड इस वेरिएंट में जो है टायर साइज 18 इंचेस आते हैं इस गाड़ी में। और जो आप फ्रंट में और रियर में देखेंगे अगर तो आपको डिस्क ब्रेक देखने को मिलेगी। अलग भी यहाँ पे आपको ड्यूल टोन मशीन कट देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे एक ऑटो की बैजिंग देखने को मिल जाती है। ऊपर की तरफ चलते हैं तो ओ आर से जो है ड्यूल टोन में आते हैं विथ साइड इंडिकेटर मर्ज। और यहाँ पे एक सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ जो है आपको ओ आर के अंदर ही यहाँ पे एक कैमरा देखने को मिल जाता है, जिसकी हेल्प से आप गाड़ी में बैठे बैठे आराम से थ्री डिग्री का मज़ा ले सकते हैं। यहाँ पे जो हैंडल्स देख सकते हैं आप सेमी क्रोम के साथ मिलेंगे और रिक्वेस्ट सेंसर आपको इसमें देखने को मिल जाता है। रियर डोर में भी आपको सेम एज it is चीज़ मिलेगी, बस यहाँ पे रिक्वेस्ट सेंसर नहीं मिलता। और यहाँ पे एक फुटरेस्ट जरूर देखने को मिल जाता है गाड़ी के अंदर इनग्रेस करने के लिए। और जैसे मैंने आपको बताया था कि रियर में भी डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाती है, तो सेम एज it is वही चीज़ आपको यहाँ पे मैं एक बार फिर से दिखा देता हूँ। एंड अब चलते हैं रियर प्रोफाइल की तरफ, तो यहाँ पे ड्यूल टोन में बम्पर देखने को मिल जाता है विद रिफ्लेक्टर्स। और जो ये स्किड प्लेट आपको पीछे की तरफ देखने को मिल जाती है सबसे नीचे की तरफ। और जो ये एग्जॉस्ट नोट आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके के लुक में आता है। और स्पेयर व्हील भी इसका नीचे की तरफ ही है, अगर मैं आपको दिखाना चाहूँगा कुछ इस तरीके का है। और टेल लैम्प यूनिट आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके के नीचे अगर हम आते हैं तो सिग्नेचर का ब्रांडिंग करी गई है। साथ ही साथ एक बार मैं इसको ऑन भी करके दिखा देता हूँ कि कोई किस तरीके का नाइट में जलते हुए दिखेगा टेल लैम्प। तो कुछ इस तरीके का है। पीछे से मुझे टाटा हेक्सा के लुक याद दिलाती है गाड़ी कहीं ना कहीं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं बड़े बड़े क्रोम लेटर्स के साथ Alcazar लिखा हुआ है और नंबर प्लेट की प्लेसिंग यहाँ है, कैमरे की प्लेसिंग आपको यहाँ मिल जाएगी रियर। और ऊपर की तरफ चलते हैं तो यहाँ पे Hyundai का लोगो मिल जाता है, रियर वाइपर मिल जाता है, डिफॉगर मिल जाता है, ऊपर हाई टॉप रूफ ब्रेक लाइट मिल जाती है और उसी के जस्ट ऊपर आपको शार्क फिन एंटीना देखने को मिल जाता है। तो ये 2.0 की आपको आपको बैजिंग देखने को मिल जाती है। अब चलते हैं साइड में, तो यहाँ पे आपको फ्यूल लिड देखने को मिल जाती है और ऊपर की तरफ एक काफ़ी बड़ा सा ग्लास एरिया मिल जाता है जो कि एरी फील कराता है अंदर बैठने पे। ऊपर आप देख सकते हैं कि रूफ रेल्स मिल जाती है, बट ये फंक्शनेबल नहीं है। यहाँ पे एक मेंशन भी किया गया है, शायद ब्लैक है तो वहाँ पे आपको ना दिख पाए, बट यहाँ पे मेंशन किया गया है कि ये फंक्शनेबल नहीं है, इस पर आप वेट वगैरह कुछ नहीं डाल सकते हो। तो ये था तो कुछ इस तरीके का लुक। अब चलते हैं गाड़ी के रियर प्रोफाइल की तरफ और वहाँ चल के देखेंगे कि क्या कुछ हमें डोर्स पे देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे जो मुझे सबसे अच्छी चीज़ लगी है वो जो डोर्स के अंदर जो कर्टन दिए गए हैं काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम फील कराते हैं गाड़ी के अंदर और बैठने पे, और साथ ही साथ आपको सनरेज वगैरह से भी बचाते हैं। नीचे की तरफ देखें तो यहाँ पे लॉक अनलॉक के लीवर मिल जाते हैं और पावर विंडो कंट्रोल्स, यहाँ पे कुछ कॉइन्स वगैरह रखने की जगह और ड्यूल टोन में आपको यहाँ पे डोर्स में कॉम्बिनेशन दिख जाता है। साथ ही नीचे यहाँ पे बॉटल होल्डर्स और स्पीकर की प्लेसमेंट यहाँ पे मिल जाएगी आपको बॉस की बैचिंग के साथ। अब नीचे की तरफ देखते हैं तो यहाँ पे आपको स्कर्फ प्लेट्स देखने को मिल जाती हैं जो कि गाड़ी के अंदर इनग्रेस और आउटग्रेस जब हम करते हैं तो स्क्रैचेस वगैरह से आपको बचाती हैं, आपकी गाड़ी को बचाती हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको हेडरेस्ट दिया गया है मिड रो में जो कि कैप्टन सीट्स हैं और काफ़ी कंफर्टेबल हैं। बट यहाँ पे आपको एयर वेंटिलेटेड सीट्स नहीं मिलती जो मिड रो सीट्स हैं, आपको फ्रंट में मिलेगा वो ऑप्शन सिर्फ। और एक बार बैठ के देख लेते हैं कि किस तरह का कंफर्ट और कैसा स्पेस हमें यहाँ पे मिल जाता है। तो जो आप देख सकते हैं कि जो मेरा नी रूम है यहाँ पे मुझे सफिशेंट मिल रहा है, कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दो एसी वेंट दे रखे हैं, यहाँ पे यूएसबी चार्जिंग पॉइंट और यहाँ पे मोबाइल वगैरह रखने का ऑप्शन मिल जाता है। साथ ही साथ इसमें हम भी इतना बड़ा नहीं है। और यहाँ पे दो कप होल्डर्स दिए गए हैं, उसी के नीचे वायरलेस चार्जिंग का पॉइंट भी दे रखा है। यहाँ पे आर्मरेस्ट के अंदर स्पेस अगर देखें तो आपको फ्रंट जैसा स्पेस मिलेगा और काफ़ी अच्छा स्पेस है, कोई इसमें परेशानी नहीं है। बट ये फिक्स्ड है आर्मरेस्ट, यहाँ पे आप इसको एडजस्ट नहीं कर सकते हो। एंड एक बार अगर रूफ एरिया की तरफ देखें तो यहाँ पे काफ़ी प्रीमियम आपको लैंप दे रखे हैं जो कि नाइट में काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं गाड़ी के अंदर जब आप बैठेंगे और इनको ऑन कर देंगे तो। ये क्रेटा के अंदर भी same as it is continue मिलते हैं और क्रेटा के अंदर मैंने देखे हुए काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लगते हैं रात में जलते वक्त। एंड इसमें एक सेगमेंट फर्स्ट फीचर है जो कि मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगा। यहाँ पे अपना टैबलेट वगैरह या फिर लैपटॉप वगैरह रख सकते हैं या फिर कोई भी खाने पीने की चीज़। साथ ही साथ यहाँ पे एक कप होल्डर भी दे रखा है या फिर बॉटल होल्डर, तो ये काफ़ी अच्छा है और ये सीट के अंदर इतनी आराम से मर्ज कर जाता है, देखने में काफ़ी नीट एंड क्लीन लगता है। चलते हैं अब इसके लास्ट रो की सीट की तरफ, वहाँ पे देखेंगे कि क्या कुछ कंफर्ट देखने को मिलता है। तो यहाँ पे इसको पहले पीछे जाने के लिए इस तरीके से टम्बल कर लेना है सीट को, वन टच एसेस है, आप आराम से इजीली अंदर जा सकते हैं। और अंदर हम आ चुके हैं, एक बार सीट्स को पीछे कर लेता हूँ और देखता हूँ कि किस तरीके का स्पेस मेरे को मिलता है। तो मेरी फाइव एट हाइट है और यहाँ पे देख सकते हैं कि कुछ ज़्यादा अच्छा स्पेस आपको नहीं मिलेगा, अंदर थाई सपोर्ट भी आपको यहाँ पे नहीं मिलता कुछ खास। यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा मेरे पैर जो हैं ऊपर हैं और कंफर्टेबल तो मैं बिल्कुल भी नहीं बैठा हूँ। तो बच्चों के लिए बेसिकली सीट्स है, यहाँ पे कप होल्डर वगैरह दिख जाते हैं आपको और यहाँ पे एक एसी वेंट दे रखा है और नीचे की तरफ देखें तो यहाँ पे एक यूएसबी चार्जिंग पॉइंट दे रखा है, इसको यहाँ पे नोब दे रखी है कंट्रोल करने के लिए एयर फ्लो के लिए। एंड आपको इस गाड़ी में फीचर्स की कमी तो बिल्कुल भी नहीं खलने वाली क्योंकि ये गाड़ी पूरी लोडेड है फीचर्स के साथ।
और यहाँ पे एक बार मैं लेफ्ट में भी आपको दिखाना चाहूँगा कि जैसा आपको राइट में ऑप्शंस मिल रहे थे वैसे same as it is options आपको लेफ्ट में देखने को मिल जाते हैं लेफ्ट पैसेंजर्स के लिए। और अब चलते हैं इसके फ्रंट रो की तरफ और यहाँ पे एक बार इसको गेट को ओपन कर लेते हैं तो देखते हैं कि मैक्सिमम जो गेट है हमारा कितना ओपन हो जाता है। तो एक बार इसको लास्ट लिमिट ही आपकी यही है गेट की, तो यहाँ तक ये गेट ओपन होगा। यहाँ पे प्लास्टिक क्वालिटी है जो काफ़ी अच्छी दी गई है और यहाँ पे कुछ कंट्रोल्स दिए गए हैं, जैसा कि आपका जॉयस्टिक दिया गया है ओवरव्यू को कंट्रोल करने के लिए, यहाँ पे लॉक वगैरह करने के लिए ऑप्शन दिए गए, पावर विंडो कंट्रोल्स दिए गए हैं, ये लॉक अनलॉक के लीवर अंदर की तरफ दिए गए हैं, ट्विटर की प्लेसमेंट आपको यहाँ मिलेगी, स्पीकर आप देख सकते हैं फ्रंट में यहाँ मिलते हैं, बॉर्डर होल्डर्स आपको इधर मिल जाते हैं। नीचे देखें तो यहाँ पे भी स्कफ प्लेट्स का ऑप्शन आपको मिल जाता है। और बात कर लेते हैं फ्रंट सीट्स की, तो यहाँ पे आपको एट वे एडजस्टेबल सीट्स मिल जाएगी, इलेक्ट्रिकली एडजस्ट होती है सीट्स, और यहाँ पे आपको वेंटिलेटेड सीट्स भी आपको फ्रंट रो में देखने को मिलती है। एंड यहाँ पे कुछ इस तरीके से अपनी सीट्स को भी एडजस्ट कर सकते हो। चलते हैं गाड़ी के अंदर, अब बात कर लेते हैं इसके स्टीयरिंग व्हील की, तो यहाँ पे आपको leather wrap D cut steering wheel देखने को मिल जाता है ड्यूल टोन में, same as it is Creta की तरह आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। लेफ्ट हैंड साइड में आपको कुछ ऑप्शंस मिल जाते हैं मीडिया के, वॉल्यूम कंट्रोल्स के, वॉइस कमांड के, तो ये कुछ इस तरीके से आप इसको एडजस्ट कर सकते हो। राइट हैंड साइड में आपको जो ऑप्शंस मिलते हैं क्रूज कंट्रोल वगैरह के ऑप्शन मिल जाते हैं, एम I D information की बटन मिल जाते हैं आपको। यहाँ पे आपको पेडल लैम्प्स मिल जाते हैं जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। और राइट हैंड साइड में आपको हेडलैम्प्स के एडजस्टमेंट के कुछ स्विचेस मिल जाते हैं। लेफ्ट हैंड साइड में आपको वाइपर्स वगैरह के ऑप्शंस मिल जाते हैं चेंज करने के। यहाँ पे आपको पुश बटन मिल जाता है, यहाँ पे आपको traction control, park assist and यहाँ पे कुछ हेडलैम्प के जो लेवलर होते हैं उसके ऑप्शंस और एसी वेंट आपको यहाँ मिल जाते हैं। एक बार इसको प्रेस करते हैं तो कुछ इस तरीके का एनिमेशन हमें देखने को मिलता है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में। अगर दूसरी बार दबाएंगे तब आता है, पहली बार में आपका जो स्टीयरिंग व्हील है वो अनलॉक होता है। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके का देखते हैं कि एनिमेशन देखने को मिलता है। और आ, बात कर लेते हैं इसके स्टीयरिंग व्हील की दोबारा से, तो यहाँ पे आपको टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक का ऑप्शन भी मिल जाता है। ये चीज़ मैं बताना भूल गया था, तो एक बार मैं दिखा देता हूँ आपको। तो कुछ इस तरीके का आपको ऑप्शन मिल जाता है। एक और चीज़ मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहूँगा, जैसे हमारा जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है ये 10.25 इंचेस के साथ आता है और आपको ये फुली डिजिटल स्क्रीन मिलेगी आपको। यहाँ पे किस तरीके से कोई भी एनालॉग का यूज़ नहीं किया गया या फिर कोई भी अदर एलिमेंट का यूज़ नहीं किया गया, ये टोटली आपका डिजिटल मिलेगी आपको। सेंटर में आपको काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, बट यहाँ पे अगर मैं उसको बनाना चाहूँ बनाने जाऊँगा तो काफ़ी लेंदी वीडियो बन जाएगी। सो फिलहाल के लिए इसको करते हैं स्किप। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एसी वेंट की प्लेसिंग है, ऊपर यहाँ पे कुछ स्पेस मिल जाता है। और डैशबोर्ड एरिया की अगर बात करें तो डुअल टोन में आपको देखने को मिलेगा। टच स्क्रीन यहाँ पे 10.25 इंचेस का मिलता है, जो कि Android Auto and Apple CarPlay दोनों ही सपोर्ट करता है। ब्लू लिंक कनेक्टिविटी के साथ भी आता है। यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं, नेविगेशन बटन भी मिल जाता है और सेंटर में आपको यहाँ पे वॉल्यूम कंट्रोल के ऑप्शन भी मिल जाते हैं। तो कुछ इस तरीके का इसका नोब है। और नीचे की तरफ देखें तो यहाँ पे ऑटोमेटिक एसी क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाता है। उसी के नीचे आपको यहाँ पे वायरलेस चार्जिंग के सपोर्ट मिल जाता है, ट्वेल्व वोल्ट का charging socket, USB port and यहाँ पे फास्ट चार्जर का ऑप्शन भी आपको मिल जाता है। साथ ही साथ आप गियर लीवर की बात करते हैं तो यहाँ पे कुछ इस तरीके का गियर लीवर आपको देखने को मिलेगा जो कि ऑटोमेटिक है। एंड यहाँ पे एक डायल मिल जाता है जिसके थ्रू आप अपने अलग अलग कंट्रोल्स या फिर अलग अलग मोड्स को चेंज कर सकते हो। यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक पावर ब्रेक मिल जाएगी, ऑटो होल्ड का भी ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है और वेंटिलेटेड सीट्स के कंट्रोल्स भी आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। और कुछ इस तरीके के लुक में आ रहा है। यहाँ पे एक बटन और है जिसके थ्रू आप अपने जैसे इसको प्रेस करेंगे तो आपको 360 डिग्री का व्यू मिल जाता है, कैमरे का व्यू मिल जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसको प्रेस करते ही मेरे को जितने भी कैमरेज लगे हुए गाड़ी के अंदर वो सारे एक्टिव हो जाते हैं और आपको अलग अलग एंगल से व्यूज़ देना शुरू कर देते हैं। यहाँ से आप उसकी सेटिंग्स भी चेंज कर सकते हो कि कौन से कैमरे से आपको व्यू देखना है, तो इस तरीके से ऑप्शन है। यहाँ पे कुछ कप होल्डर्स मिल जाते हैं नीचे की तरफ। और अगर इसके आर्मरेस्ट की बात करते हैं तो इसको एक बार खोल के दिखाता हूँ तो यहाँ पे काफ़ी अच्छा खासा स्पेस है और यहाँ पे भी आपको एक एयर प्यूरीफायर का जो वेंट है वो भी मिल जाता है। तो कुछ इस तरीके का है, इसको क्लोज करते हैं। अब ये चेक कर लेते हैं कि इसमें स्पेस कितना है, तो एक बार इसको हटाता हूँ और काफ़ी डिसेंट स्पेस है, किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे डिजिटल डिस्प्ले भी दी गई है एयर प्यूरीफायर की, यहाँ पे आप उसके कंट्रोल्स भी चेकआउट कर सकते हो। तो एडजस्टेबल नहीं है ये, फिक्स्ड आपको यहाँ पे आर्मरेस्ट मिलेगा, तो ये चीज़ रहने वाली है। साथ ही साथ अब I R V की बात करें तो ये भी आपको ब्लू लिंक कनेक्टिविटी के साथ मिलता है और ऑटोमेटिक है ये। यहाँ पे अगर सनवाइज़र को खोल के देखते हैं तो सिर्फ टिकट होल्डर का ऑप्शन आपको इसमें मिलता है और यहाँ पे लैंप्स मिल जाते हैं। अगेन दोनों ही रूफ लैंप आपको काफ़ी अच्छे लगते हैं नाइट में। यहाँ पे कुछ बटन्स दिए गए हैं और वन टच एसेस आपको मिलेगा इसकी सनरूफ खोलने के लिए। तो देख सकते हैं कि मैसिव पैनारोमिक सनरूफ यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है और काफ़ी ज़्यादा ही खूबसूरत लगती है खोलने के बाद। इसको अगर बंद करना हो तो दोबारा से आप इसको वन टच करेंगे और ये कम्प्लीटली आपके आके दोबारा वापस बंद हो जाती है। तो कुछ इस तरीके से ये बंद हो रही है, एक बार मैं आपको दिखा भी देता हूँ। इसी के साथ आपको सनग्लास होल्डर भी दिखा देता हूँ। तो इसको एक बार टच करेंगे तो काफ़ी स्मूथली ओपन हो जाता है। यहाँ पे आप अपने गॉगल्स वगैरह या फिर सनग्लास वगैरह रख सकते हो। और यहाँ पे लेफ्ट हैंड वाइजर में देखें तो यहाँ पे आप वैनिटी मिरर मिल जाता है बट लैंप नहीं मिलता। और ग्लव बॉक्स देखें तो यहाँ पे आपको कूल ग्लव बॉक्स मिल जाता है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे। और स्पेस भी काफ़ी अच्छा इसमें ठीक ठाक आपको देखने को मिल जाता है। एंड ए पिलर भी आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो कि काफ़ी अच्छी विजिबिलिटी है यहाँ पे, किस तरीके से कोई ब्लाइंड स्पॉट नहीं बन रहा। अब बात कर लेते हैं इसकी की की, तो यहाँ पे लॉक का फीचर मिलेगा पहले, जिससे कि आप जैसे ही प्रेस करेंगे तो इसके ओ आर ऑटोमेटिक फोल्ड हो जाते हैं। अनलॉक का फीचर उसी के नीचे है। यहाँ पे एक बटन दिया है जिसके थ्रू अपनी गाड़ी को बाहर से स्टार्ट कर सकते हो। यहाँ पे सबसे लास्ट में बूट ओपन करने का बटन दिया गया है, बट आपको ये ओपन मैनुअली करना पड़ेगा। इसको एक बार ओपन कर लेते हैं तो अब ओपन हो ही गया अगर हमारा बूट, तो स्पेस भी बता देता हूँ। यहाँ पे 180 लीटर का आपको बूट स्पेस देखने को मिलेगा। राइट हैंड साइड में बूट लैंप मिल जाता है और लेफ्ट में एक आपको सब वूफर भी देखने को मिल जाता है। और इसको लीवर को अगर हम पुल करते हैं तो इसके नीचे आपको टूल किट भी देखने को मिल जाती है, जो कि काफ़ी नीट एंड क्लीन प्लेस करी गई है। यहाँ पे अगर लास्ट रो सीट को हमें फोल्ड करना हो तो कुछ इस तरीके से इस लीवर को खींचना पड़ेगा और ये इस तरीके से फोल्ड हो जाते हैं। और इसको भी एक बार फोल्ड कर लेते हैं, बट ये कम्प्लीटली फोल्ड नहीं हो पाएगी क्योंकि इसका जो हेडरेस्ट है वो अभी ओपन हुआ पड़ा है। तो कुछ कुछ इतना स्पेस आपको देखने को मिलता है। और इसी के साथ आपको यहाँ पे ऑफर करा जाता है 64 कलर एम्बिएंट लाइट का ऑप्शन, जो कि नाइट वगैरह में ड्राइव करने में काफ़ी अच्छा लगता है। एंड अब बात कर लेते हैं अपने सबसे मेन फीचर की, जो कि सेफ्टी। तो यहाँ पे सिक्स एयर बैग्स के साथ ये गाड़ी आती है। और अदर फीचर्स की बात करी जाए तो यहाँ पे anti lock braking system, centre lock, power door lock, child safety lock, driver air bag, passenger air bag, side air bag, auto day and night rear view mirror, passenger side rear view mirror, rear seat belt, rear seat belt warning, door ajar warning, side impact beam, front impact beam, traction control, adjustable seat, tyre pressure monitor, vehicle stability control, engine immobiliser, crash sensor, engine check warning, automatic headlamps, EBD, electronic stability control, advanced safety features, emergency stop signal, follow me home headlamps, rear camera, speed alert, speed sensor auto door lock, isofix child seat mounts, pre tensioner and four centimetre seat belts, blind spot monitor, hill assist, impact sensor, auto door unlock जैसे फीचर्स मिल जाते हैं। एंड अब बात कर लेते हैं इंजन एंड ट्रांसमिशन की। तो यहाँ पे आप सिग्नेचर वेरिएंट देख रहे हो जो कि 2 लीटर पेट्रोल इंजन के साथ हमें ऑफर किया जाता है, जो कि मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है 156 bhp की 6500 आरपीएम पे। मैक्सिमम टॉर्क की बात करते हैं तो 191 एनएम का यहाँ पे टॉर्क प्रोड्यूस करता है 4500 आरपीएम पे। नंबर ऑफ सिलेंडर यहाँ पे आपको 4 देखने को मिलेंगे। ट्रांसमिशन की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे ऑटोमेटिक देखने को मिलता है। गियर बॉक्स यहाँ पे आपको 6 स्पीड ऑटोमेटिक गियर बॉक्स देखने को मिलता है। फ्यूल टैंक्स यहाँ पे 50 लीटर का आपको यहाँ पे ऑफर किया जा रहा है। सो गाइज ये थी Hyundai Alcazar signature variant petrol में, और होप करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगे होगा। सारे पॉइंट्स मैंने कवर किए होंगे, कुछ पॉइंट छूट गए हो तो प्लीज़ उसके लिए माइंड ना करें, और आपके कोई सजेशन हो या फिर आपके माइंड में कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में जाके अपने कमेंट छोड़ सकते हो, मैं उसको आंसर ज़रूर करूँगा। कोशिश करूँगा कि आपको बेस्ट से बेस्ट आंसर देने की कोशिश करूँगा। एंड गाइज यहाँ पे चैनल को आपकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है सपोर्ट की, तो प्लीज़ चैनल को सपोर्ट करें, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। हो सके तो अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में वीडियो को शेयर करें। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you guys, bye bye.